सनातन धर्म में तकरीबन हर पूजा, यज्ञ या हवन के दौरान शंख बजाना आज भले एक आम बात बन गई है। इसका कारण यह है कि इसे पूर्व से ही पूजा के नियमों में शामिल किया गया है। ऐसे में कई बार दिमाग में ये प्रश्न उठता ही है कि आखिर शंख को हमारे धार्मिक कार्यों में इतना विशेष क्यों माना जाता है और इसे जरूरी क्यों किया गया है। आइए जानते हैं इस इस विषय पर रोचक जानकारी विस्तार से। बने रहे वीडियो में अंत तक। दरअसल जब भी हमारे घर में पूजा पाठ, हवन, उत्सव या शादी विवाह जैसे शुभ कार्य होते हैं तो घर में शंख जरूर बजाया जाता है। क्या आप इसका कारण जानते हैं? तो चलिए आज हम जानते हैं शंख बजाने की परंपरा और इसका वैज्ञानिक महत्व। धार्मिक मान्यता के अनुसार सनातन धर्मों में शंखनाद को अत्यंत पवित्र माना गया है, इसीलिए पूजा पाठ, उत्सव, हवन, विवाह आदि शुभ कार्यों में शंख बजाना शुभ व अनिवार्य माना जाता है। मंदिरों में भी सुबह शाम आरती के समय शंख बजाया जाता है। मान्यता ये भी है कि इसकी आवाज से दुष्ट व नकारात्मक शक्तियां चली जाती हैं और वातावरण में केवल शुद्ध और धनात्मक शक्तियां ही रह जाती हैं। धर्म के जानकारों के धर्म के जानकारों के अलावा वैज्ञानिक भी मानते हैं कि शंख फूंकने से उसकी ध्वनि जहां तक जाती है वहां तक के अनेक बीमारियों के कीटाणु ध्वनि स्पंदन से मूर्छित हो जाते हैं या नष्ट हो जाते हैं। ऐसे में यदि रोज शंख बजाया जाए तो वातावरण कीटाणुओं से मुक्त हो सकता है। यहां तक कि बर्लिन विश्वविद्यालय ने शंख ध्वनि पर अनुसंधान कर यह पाया, इस जल को छिड़कने के पीछे की मान्यता यह है कि इसमें कीटाणुनाशक शक्ति होती है, क्योंकि शंख में जो गंधक, फास्फोरस और कैल्शियम की मात्रा होती है उसके अंश भी जल में आ जाते हैं। ऐसे में शंख के जल को छिड़कने और पीने से स्वास्थ्य सुधरता है। यही वजह है कि बंगाल में महिलाएं शंख की चूड़ियां तक पहनती हैं। ये थी आज की रोचक जानकारी। नमस्कार।